जैहिन फ्रेंड्स मैं सौरब जा आपका स्फागत करता हूँ आपके अपने चैनल BSA Trigate Classes पे आज हम दोग SSC CGL और SSC GD के एक्जाम को ध्यान में रखते हुए SSC के एक्जाम में बार बार पुछे जाने वाले Most Important Topic First in India भारत में पर्थम से जुड़े महत्पुन प्रसनों को देखेंगे साथे साथ इन सवालों से जुड़े संभावित प्रसनों को डिसकस करेंगे जो SSC CGL और SSC GD के एक्जाम में आप से पुछे जा सकते हैं आप सभी से request करेंगे कि आप class को अधिक से अधिक share करें ताकि अधिक संख्या में बच्चे class में उपस्तित होकर class का लाब उठा सकें आप सभी से request करेंगे कि आप class में सारे सवालों के answer अवस्य क्या करें तो चलिए शुरू करते हैं class और देखते हैं हमारा पहला सवाल भारती रास्टी कॉंग्रेस के पर्थम अध्यक्ष कौन थे? तो आपको बताना है इंडियन नेशनल कॉंग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? आप सभी को पता होगा इंडियन नेशनल कॉंग्रेस के अस्थापना 28 दिसंबर 1885 इस्वी को की गई थी इंडियन नशनल कॉंग्रेस के स्थापना 28 दिसंबर 1885 इस वी को A.O. Hume के द्वारा किया गया था तो अगर आपसे पूछें इंडियन नशनल कॉंग्रेस अपना अस्थापना दिवस कब मनाता है और इंडियन नस्टनल कॉंग्रेस के स्थापना A.O. Hume के द्वारा की गई थी याद रखेंगे तो A.O. Hume, Alan Octavian Hume ने 28 दिसंबर 1885 इस वी को इंडियन नस्टनल कॉंग्रेस के स्थापना की थी अगला important सवाल पूछेगा इंडियन नस्टनल कॉंग्रेस का पहला अधिवेशन कब आयोजित किया गया था तो इंडियन नस्टनल कॉंग्रेस का पहला अधिवेशन 28 दिसंबर 1885 इस वी को आयोजित किया गया था इंडियन नस्टनल कॉंग्रेस का पहला अधिवेशन पूने का पहला अधिवेशन मुंबई में आयुजित क्या गया था याद रखेंगे और इसके अध्यक्ष कौन थे वयोमेश चंदर बेनर जी ओप्सन नमबर C तो इंडियन नेशनल कॉंग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे वयोमेश चंदर बेनर जी याद रखेंगे अब यहाँ से कुछ important सवाल और आप देखेंगे जो exam में पूछता है आप से पूछेगा Indian National Congress के पहले Muslim अध्यक्ष INC के first Muslim अध्यक्ष कौन थे आपको बताना है Indian National Congress के पहले Muslim अध्यक्ष कौन थे तो आप जानते हैं बदरुदीन तयब जी अगला सवाल पूछेगा Indian National Congress के पहले European अध्यक्ष कौन थे जोज यूल याद रखेगा Indian National Congress के पहले English अध्यक्ष या पहले European अध्यक्ष थे जोज यूले ठीक है तो Indian National Congress के पहले अध्यक्ष पूछेगा तो W.C.Baner जी Indian National Congress के पहले Muslim अध्यक्ष पूछेगा तो बदरुदीन तयब जी अगला important सवाल इंडेन महिला अध्यक्ष कौन थी आपको बताना है तो आप जानते हैं इंडेननेनल कॉंग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष थी अनि बेसेंट पहली महिला अध्यक्ष कौन थी स्रीमती अनि बेसेंट लेकिन अगर आप से पूछे इंडेन नस्नल कॉंग्रेस की पहली भारतिय महिला अध्धक्ष तब आपका आंसर क्या होगा इंडेनेशनल कॉंग्रेस की पहली अधक्ष पूछेगा महिला में पूछेगा इंडेनेशनल कॉंग्रेस की पहली भारती महिला अधक्ष सरोजनी नाइडू याद रखेंगे एनी बेसेंट आयरलेंड की रहने वाली थी याद रखेंगे एनी बेसेंट 1893 स्वी में आयरलेंड से भारत आई थी चीक है तो इंडिये नस्नल कॉंग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट इंडिये नस्नल कॉंग्रेस की पहली भारते महिला अध्यक्ष स्रिमती सर भारत में प्रिंटिंग प्रेस का प्रचलन करने वाले पर्थम वैक्ति कौन है आंसर करेंगे भारत में प्रिंटिंग प्रेस का प्रचलन करने वाले पहले व्यक्ति कौन है अप्शन A, James Augustic की, अप्शन B, सत्यंद्रना टेगोर, अप्शन C, दादा भाई नरोजी, अप्शन D, लॉर्ड मियो तो फटा-फट आंसर करेंगे क्या होगा अगर आपसे पूछे, इंडियन नस्नल कॉंग्रेस के पहले गैर हिंदू अध्यक्ष कौन थे? तो दादा भाई नरोजी याद रखेगा, इंडियन नस्नल कॉंग्रेस के पहले गैर हिंदू अध्यक्ष कौन थे? तो इंडियन नस्नल कॉंग्रेस के पहले गैर हिंदू अध दब अंगाल गजट जो अंगरेजी भासा में पब्लिस किया जाता था तो याद रखना है कि 1780 इस्वी में कलकत्ता से दब अंगाल गजट नामक अंगरेजी समाचर पत्र का प्रकासन किया गया था और दब अंगाल गजट भारत का पहला समाचर पत्र था जो की जेम्स अगस ठिक की option number A याद रखेंगे और ये important सवाल है इंडियनेशनल कॉंग्रेस के पहले गयर हिंदू अदेक्ष कौन थे दादा भाई नरो जी याद रखेंगे भारत का पर्थम पहला गवर्णर जनरल कौन थे तो आप जानते हैं कि भारत के पहले गवर्णर जनरल दे लौड विलियम बेंडिक तो आपका अंसर होगा option number A Lord William Bentic भारत के पहले Governor General थे याद रखेंगे ठीक है अब यहाँ से बहुत सारा सवाल आपका एक्जाम में बनता है Lord William Bentic से भी जैसे पूछता है भारत में सतीपर्था किसके सासनकाल में समाप्त किया गया था तो आप जानते हैं सतीपर्था का अंत किया गया था Lord William Bentic के कारेकाल के दोरान ठीक है इंपोर्टेंट है इसको आप याद रखेगा तो भारत का पहला Governor General कौन था Lord William Bentic option number A याद रखेगा ठीक है और केनिंग के समय में कौन सा incident हुआ था तो बंगाल का इभाजन अगर पूचेगा तो Lord Karzan याद रखेगा बंगाल का इभाजन किसके समय में हुआ था Lord Karzan बंगाल का इभाजन बंगाल का इभाजन पूचेगा 1905 में हुआ था बंगाल का इभाजन 1905 में हुआ था ठीक है ये करजन के सासनकाल में हुआ था ठीक है और cannings एगर पूछे तो आप जानते हैं cannings के समय में 1857 की किरांती हुई थी 1857 का करांती कब हुआ था तो 1857 का करांती हुआ था canning के समय में अगला cannings से सवाल क्या इया याद रखेगा cannings से की भारत का अंतीम गवरनर जनरल कौन था केनिग मांट बेटन से פूछेगा तो आफ जानते हैं लोर्ड मांट बेटन के बारे में कि अंतिम बृटिस वाइसराई थे कौन लौड मांट बेटन और साथंटिसाथ भारत के पहले governor general थे lord mount बेटन ठीक है तो भारत के पहले governor general कौन थे lord with jam band prix और सती प्रथा को चार्टर एक्ट 1833 किस के समय में आया था तो लॉड विल्यम बेंटिक के समय में चार्टर एक्ट 1833 आया था ठीक है भारत में पर्थम समाचार पत्र शुरू करने वाले व्यक्ति कौन थे? भारत का पहला समाचार पत्र कौन सा था? याद रखेंगे भारत का पहला समाचार पत्र का नाम था? बंगाल गजट। और ये कब सुरू किया गया था? दबंगाल गजट कॉलकाता से 1730 स्वी में पब्लिस किया गया था और इसके संपादक थे जैम्स ऑगस्ट हिक्की ठीक है तो और ये इंग्लिज भासा का समाचार पत्र था अब यहां से और भी बहुत बहतरीन सवाल बनता है आपसे पूछेगा हिंदी भासा का पहला समाचार पत्र भारत का हिंदी भासा का पहला समाचार पत्र आपको बताना है भारत का हिंदी भासा का पहला समाचार पत्र पहला समाचार पत्र कब पब्लिस किया गया था भारत में हिंदी भासा का समाचार पत्र पहली बार कब पब्लिस किया गया था उसका नाम क्या था उद्दंड मारतंड याद रखेंगे नाम क्या था उद्दंड मारतंड ठीक है और 1826 इस्वी में ये कलकत्ता से पब्लिस किया तो भारत का पहला हिंदी भासा का समाचार पत्र उदंड मार्तंड 1826 में पब्लिस किया गया था कहां से कलकत्ता से और अगर पूछे उदंड मार्तंड के संपादक कौन थे या संस्थापक कौन थे तो पंडित जूगल किसोर याद रखेगा एक और सवाल लिखेगा आपसे पूछेगा सौम परकास सौम परकास पत्रिका का संपादन किस ने किया था याद रखेगा सौम परकास पत्रिका का संपादन इस्वर्चंद विद्यासागर जी ने किया था इस्वर्चंद विद्यासागर जी के बारे में आप जानते हैं कि य याद रखना है सौम प्रकास बंगला भासा में समाचार पत्र था पब्लिस किया गया था बंगला भासा में तो पूछेगा सौम प्रकास समाचार पत्र किस भासा में पब्लिस किया गया बंगला भासा में किन के द्वारा इस्वर्चंद विद्यासागर के द्वारा अगर केसरी और मराठा पत्रिका का संपादन किस ने किया था तो याद रखेंगे केसरी और मराठा पत्रिका का संपादन किस ने किया था तो तिलक जीने किया था केसरी और मराठा पत्रिका का संपादन किया था important सवाल है याद रखेगा ठीक है अंग्रेजी में परकासित तो केसरी और मराठा पत्रिका का संपादन बाल गंगादर तिलक जी ने किया था केसरी मराठा भासा में पब्लिस किया गया था और मराठा पत्रिका अंग्रेजी भासा में पब्लिस किया गया था याद रखेगे अ यंग इंडिया पत्रिका का संपादन किस ने किया महत्मा गांधी अगर आपसे पूछे नव जीवन पत्रिका का संपादन किस ने किया था अगला पूछे का इंडियन ओपिनियन पत्रिका का संपादन किस ने किया था अफरीका में महत्मा गांधी ने इंडियन ओपिनियन ना महात्मा गांधी नहीं किया था, महात्मा गांधी ने अफ्रिका में किस पत्रिका का संपादन किया था, इंडियन ओपिनियन याद रखेंगे, तो क्लास को फटा फटे एक बार आप लोग शेर कर दें, भारत का अंतीम गवर्नर जनरल तथा पर्थम वाइसराय कौन था? अंतीम गवर्नर जनरल अगर आपसे पूछे तो याद रखना है, भारत के अंतीम गवर्नर जनरल थे, लॉर्ड कैनिंग और भारत के पर्थम वाइसराय भी थे, लॉर्ड कैनिंग याद रखेगा, अब सवाल क्या बनेगा, 1857 की क्रांती किसके समय में हुई थी, तो आपक कलकत्ता, मद्रास, कलकत्ता, मद्रास एवं बंबई में विस्विद्याले के स्थापना हुई थी, इंपोर्टेंट सवाल है, इसको आप याद रखेगा, बंबई में विस्विद्याले के स्थापना, ठीक है, पूछेगा, विस्विद्याले के स्थापना कब की गई थी, विश्व विद्याले के स्थापना ठीक है तो याद रखेगा कि 1857 में कलकत्ता, मदरास एबं बंबई में तीन नई विश्व विद्याले के स्थापना की गई थी कैनिंग के शासनकाल के दोरान भारत के अंतिम गवर्णर जनरल थे कैनिंग ठीक है और 1858 इस वी में भारत सास के हाथों में चले जाता है और याद रखना है कि 1859 के भारत सासन अधिनियम के द्वारा लॉड केनिंग को भारत का वाइसराय बना दिया जाता है ठीक है तो भारत के अंतिम गवर्णर जनरल लॉड केनिंग को भारत का पहला वाइसराय बना दिया जाता है 1859 के भारत सासन इकाल में ही विद्वा पुनर्विवा अधिनियम लागू हुआ था तो अगर पूछता है विद्वा पुनर्विवा अधिनियम लागू हुआ था कब विद्वा पुनर्विवा अधिनियम लागू हुआ था ठीक है किन के समय में कैनिंग के समय में विद्वा पुनर्विवा अधिनियम लागू हुआ था येर भी पूछेगा तो याद रखना है विद्वा पुनर विवा अधिनियम अथारो सो चपन इस्वी में लागू हुआ था और इसमें इस्वरचंद विद्या सागर जी का बहुत ही महत्पुन योगदान था ठीक है तो केनिंग के समय में अथा 1456 इस्वी में विद्वा पुनर विवा अधिनियम लागू हुआ था और इसमें इस्वरचंद विद्या सागर जी की महत्पुन भूमिका थी याद रखेंगे ठीक है तो आंसर क्या होगा ऑप्शन सी और मेयो के बारे में एक सवाल याद रखना है भारत में पहली बार जन जन गनना किसके समय में हुई थी तो मेयो के समय में 1872 में भारत की पहली जन गनना हुई थी याद रखेंगे अगला सवाल पूचता है कि लॉड मेयो के हत्या कहां की गई थी तो याद रखेगा पोर्ट ब्लेयर में लॉड मेयो के हत्या कर दी गई थी याद रखेंगे ठी ठीक है, समझ में आ गया, पोर्ट ब्लेयर में याद रखना है कि लॉड मियो के हत्या कर दी गई थी, अगर आप से पूछे भारत में पहली बार नियमित दस्किये जनगन्ना कब हुआ था, भारत में पहली बार नियमित दस्वर्सिये जनगन्ना कब हुआ था, नियमित जनगन्ना कब हुआ था और यह किसके सासनकाल में किसके कारेकाल के दौरान हुआ था आपको बताना है तो भारत में पहली बार नियमित दसवर्षी जनगन्ना हुआ था 1800 कब हुआ था 81 में हुआ था या 82 में हुआ था फटाफट बताएंगे तो 1881 हुआ होगा और यह किनके समय में हुआ था तो important है रीपन के कारेकाल के द्वरान हुआ था और रीपन को भारत में सौसासन का जनक कहा जाता है याद रखेगा ठीक है तो नियमित जनगन्ना की शुरुआत कभी थी 1881 इसमें रीपन के कारेकाल में ठीक है तो पूछेगा भारत में पहली बार नियमित दसवर्शिय जनगन्ना कभ हुआ 1881 में किसके कारेकाल में रीपन के कारेकाल में रीपन को भारत में अस्थानिय सौसासन का जनक कहा जाता है याद रखेंगे क्लास को फटा फटे एक बार आप लोग शेयर कीज़ेगा ब्रिटिस संसद का सदस से बनने वाले पहले भारतिय कौन है आपको बताना है ब्रिटिस संसद का सदस से बनने वाले पहले भारतिय कौन है तो याद रखेगा ब्रिटिस संसद का सदस से बनने वाले पहले भारतिये थे दादा भाई नरोजी ठीक है अगला याद रखना है यहां से कि दादा भाई नरोजी ने इंगलेंड में भारतिय सुधार समीती के अस्थापना किया आपसे पूछेगा भारतिये सुधार समीती के अस्थापना किसने की तो भारतिये सुधार समीती के अस्थापना दादा भाई नरोजी के द्वारा किया गया था इंगलेंड में important सवाल है तो England में दादा भाई नोरो जी ने भारतिये सुधार समिती के अस्थापना की थी 1887 इस्वी में इंग्लेंड में दादा भाई नोरो जी ने भारतिये सुधार समिती के स्थापना की थी इसके अलावा याद रखना है British और सवाल यहां से क्या क्या बनेगा तो और यहां से बहुत सारा सवाल बनता है जैसे 1906 का इंडियन नेशनल कॉंग्रिस का जो अधिवेशन हुआ था उसमें दादा भाई नोरोजी ने पहली बार सौराज की मांग की थी तो पूछेगा कि पहली बार सौराज का मांग किस ने किया था कॉंग्रिस के अधिवेशन में तो याद रखना है 1906 के कलकत्ता अधिवेशन में इंडियन नेशनल कॉंग्रिस का 1906 का कलकत्ता अधिवेशन में दादा भाई नोरोजी ने पहली बार सौराज की मांग की थी ठीक है important सवाल है इसको आप याद रखेगा और क्या क्या सवाल बनता है दादा भाई नोरोजी से तो दादा भाई नोरोजी ने कुछ परमुख संस्थाओं का निर्मान किया है जैसे आप से पूछेगा ब्रिटिस सारवजनिक सभा का स्थापना किस ने किया था अगला पूछेगा रहनुमाई माज दायन सभा, रहनु माजदायन सभा के श्थापना किस ने कि थी, तो तो याद रखेंगे कि दादा भाई नरोजी ने रहनुमाई माजदायन सभा के स्थापना की थी ठीक है तो 1851 में दादा भाई नरोजी ने रहनुमाई माजदायन सभा के स्थापना की थी और अगर पूछे ब्रिटिस सारवजनिक सभा के स्थापना कव किया गया था तो 1843 इसवी में दादा भाई नरोजी ने ब दादा भाई नोरोजी इंडिया नेस्टन कॉंग्रेस के पहले गैर हिंदू अध्यक्ष थे याद रखेंगे ठीक है तो ब्रिटिश संसद का सदस्य बनने वाले पहले भारते वैक्ति कौन थे ओप्शन नमबर सी दादा भाई नोरोजी तो क्लास को फटा फट सेयर करेंगे आप लोग भारत का अंतिम वाईशराय का नाम क्या है आपको बताना है भारत के अंतिम वाईशराय कौन थे ओप्शन ए लौड कैनिंग ओप्शन बी लौड मियो ओप्शन सी लौड माउंट बेटन ओप्शन दी लौड करजन तो आपको बताना है भारत के अंतिम वाईशर फे ठीक है तो लॉड माउंट बेटन भारत के अंती वाइसराई थे तेक याद रखना है अन्ती म बिटिश वाइसराई पूछे गा唬। बेटन अगला पुछेगा सौतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल सौतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे सौतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे लॉड विल्यम बेंटिक तो इंपोर्टेंट सवाल है पूस्ता एक्जाम में तो याद रखेगा कि अंतिम ब्रिटिस वाइसराई कौन थे लॉर्ड माउंट बेटन शोतंत्र भारत के पहले गवर्णर जनरल कौन थे लॉर्ड माउंट बेटन ठीक है आंसर हो गया ओप्सन नमबर C एक और सवाल बनता है सी राजगोपाला चारी जी के बारे में आपसे पूछेगा शोतंत्र भारत के पहले तथा अंतिम भारतिय गवर्णर जनरल कौन थे तो याद रखना है सोतंत्र भारत के पहले तथा अंतिम भारतिय गवर्णर जनरल थे सी राजगोपाला चारी और आपको पता होगा इनको भारत रतन भी दिया गया था सी राजगोपाला चारी याद रखेंगे तो सोतंत्र भारत के पहले तथा अंतिम भारतिय साहमन कमिशन भ्रत आया था, उसके अलावा इर्विन के इड़ान में आपको पता होगा, ठीक है तो साइमन कमिशन भारत आया था उसमें इर्विन का कारिकाल चल रहा था इर्विन भारत के वाइसराय थे पूर्ण सुराज की मांग जब की गई थी 1929 के लहाओर अधिवेशन में उस समय भी इर्विन का कारिकाल चल रहा था याद रखेंगे पहला गुल में शम्मिलन हुआ था उसमें भी इर्विन का कारिकाल चल रहा था याद रखेंगे ठीक है पूछा जाता है यह सब सवाल एक सवाल बताईगा भारत में पहली बार आईकर किसके कारेकाल के दौरान लगाए गया था तो भारत में पहली बार आईकर लगाए गया था कैनिंग के कारेकाल के दौरान भारत में पहली बार आईकर लगाय गया था कैनिंग के कारेकाल में याद रखेंगे ठीक है और 1857 की करांती भी कैनिंग के कारेकाल के दौरा नहीं हुआ था 1857 का करांती याद रखेंगे ठीक है वारेन हैस्टिंग से सवाल याद रखेगा इंपोर्टेंट है पूछता है क्या पूछेगा वारेन हैस्टिंग से तो बंगाल का पहले गवर्नर जनरल कौन थे बंगाल का पर्थम गवर्नर जनरल कौन था तो बंगाल का पहले गवर्नर जनरल था वारेन हैस्टिंग्स याद इसवी का Regulating Act आया था 1773 का Regulating Act आया था याद रखना है पूस्ता है ठीक है तो बंगाल के पहले Governor General कौन थे Warren Hastings और Warren Hastings के समय में ही 1773 का Regulating Act आया था अगला सवाल इनहीं से एक और सवाल याद रखेगा कि बंगाल के अंतीम Governor कौन थे तो Warren Hastings ये बंगाल के अंतीम Governor थे बंगाल के अंतीम Governor कौन थे तो Warren Hastings ठीक है बंगाल के अंतीम Governor कौन थे तो Warren Hastings तो आपको याद रखना है ये सवाल कि बंगाल के अंतीम Governor थे Warren Hastings लेकिन 1773 इसमय में Regulating Act आया और 1773 की Regulating Act के द्वारा बंगाल के अंतिम गवर्नर को ठीक है यानि बंगाल के जो गवर्नर थे उनको गवर्नर जनरल कहा जाने लगा तो यह आप याद रखेगा ठीक है तो 1773 इस्वे में regulating act आया और 1773 के regulating act के द्वारा बंगाल की गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा इस प्रकार वारेन हेस्टिंग्स बंगाल के अंतिम गवर्नर हुए और साथ ही साथ ये बंगाल के पहले गवर्नर जनरल भी कहलाए याद रखेंगे ठीक है और भी इनसे बहुत सारा सवाल बनता है जैसे कि आप से पूछेगा कि पर्थम मराठा युद किसके कारिकाल में हुआ था याद अलम्पिक में व्यक्तिकत स्पर्धा में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलारी कौन है आपको बताना है अलम्पिक में व्यक्तिकत स्पर्धा में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक किसने जीता है तो आपको आप जानते हैं कि 2008 का बिजिंग उलम्प में अभिन्व बिंद्रा ने सुटिंग में गोल्ड जीता था और और अलम्पिक में वेक्तिगत इस परदा में भारत के लिए पहला गोल्ड मेडल जीता था और कब जीता था तो 2008 के बिजिंग अलम्पिक में जीता था आपका answer होगा option number D अब यहाँ से कुछ और important सवाल आप देखिएगा जो एक्जाम में पूछा जाता है आप से पूछेगा आधुनिक ओलंपिक खेलों का आधुनिक ओलंपिक खेलों का पहला आयुजन कब किया गया आधुनिक ओलंपिक खेलों का पहला आयुजन कब किया गया ठीके आधुनिक ओलंपिक खेलों का और अधुनिक ओलंपिक खेलों का आयुजन कब किया गया तो याद रखना है 1896 तो आनवे में Athens में क्या गया था, याद रखेंगे, आगला स्वाल पूछ सकता है, ठीके, ज्यान दीज़ेगा, आपसे पूछेगा भारती ओलम्पिक संग के अस्ठापना कब की गई थी? तो भारती ओलम्पिक संग की अस्थापना 1927 इस्वी में की गई थी याद रखेंगे और अगर पूछे कि ओलम्पिक में सरवादिक स्वर्ण पडग जीतने वाले पूरुस खिलाडी कौन है तो आप जानते हैं माइकल फिलेप्स तिराक हैं और अमेरिका के तिराक हैं माइकल फिलेप्स को गोल्डन सार्क भी कहा जाता है तो याद रखेगा किसी एक Olympic में सरवादिक gold medal जितने वाले पूरुष खिलाडी हैं अमेरिका के तराक Michael Phillips, Michael Phillips को golden shark कहा जाता है, ठीक है, important है, याद रखेगा, अगला एक और सवाल आप बताएंगे, Olympic में भाग लेने वाली पहली भारतिय महिला खिलाडी का नाम क्या है? Olympic में भाग लेने वाली पहली भारतिय महिला खिलाडी का नाम क्या है आपको बताना है, तो मेरी लीला राओ, याद रखेगा, क्या नाम है, मेरी लीला राओ, तो Olympic में भाग लेने वाली पहली भारतिय महिला खिलाडी का नाम क्या है, मेरी लीला राओ, याद रखेगा, ठीक है? शोतंत्र भारत के पर्थम गवर्नर जनरल कौन है? आपको बताना है, शोतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन है? अप्शन A, Mountbatten, अप्शन B, Sir Charles Metcalfe, अप्शन C, Lord Auckland, अप्शन D, Lord Allen Burrow, तो आप जानते हैं कि सोतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? तो याद रखेगा, Mountbatten. आपका अंसर क्या होगा? Lord Mountbatten, सोतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? Lord Mountbatten, सोतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल थे? साथ ही साथ Lord Mountbatten, अंतिम ब्रिटिस फाइसराय थे? याद रखेगे, ठीक है? तो आंसर क्या होगा? अप्शन नमबर A. पर्थम भारतिय पाइलेट कौन थे? आपको बताना है, पहले भारतिय पाइलेट कौन थे? उप्शन A, विजय मित्तल, उप्शन B, मिर सैन, उप्शन C, JRD Tata, उप्शन D, इनमें से कोई नहीं. तो आप जानते हैं कि पहले भारतिय पाइलेट कौन थे? JRD Tata. याद पर्थम एवं अंतिम भारतिय गवर्नर जनरल कौन था? आपको बताना है, सोतंत्र भारत का पर्थम एवं अंतिम भारतिय गवर्नर जनरल कौन था? ठीक है? तो फटा-फट आंसर करें, सोतंत्र भारत के पर्थम तथा अंतिम भारतिय गवर्नर जनरल कौन थे? तो आप जा option c option number b ठीक है चकरवर्ती राजगोपालाचारी option number b एक सवाल यहां से important है ध्यान दीजेगा आपसे पूछेगा कौन से charter act के जरिये बंगाल की governor general को भारत का governor general बना दिया गया पूछेगा यह सवाल तो याद रखना है बंगाल के governor general को बंगाल की governor general को भारत का governor general बना दिया गया ठीक है बना दिया गया कौन सा charter act द्वारा तो 1833 का charter act most important सवाल है 1833 का charter act तो याद रखेगा 1833 के charter act द्वारा बंगाल की governor general को ध्यान दीजेगा 1833 के charter act द्वारा बंगाल की governor general को भारत का governor general बना दिया गया था याद रखेंगे ठीक है और इस परकार अगर पूछे कि बंगाल का अंतिम governor general कौन था तो याद रखेगा Lord William Bentic बंगाल के अंतिम governor general थे और Lord William Bentic को 1833 के charter act द्वारा भारत का पहला governor general बनाया गया था समझ में आया तो 1833 का charter act क्या है बंगाल के governor general को भारत का governor general बना दिया गया और इस तरह Lord William Bentic बंगाल के अंतिम governor general थे और Lord William Bentic भारत के पहले governor general हुए याद रखेंगे ठीक है भारत आने वाले पहले रूसी परधानमंत्री कौन है आंसर करेंगे भारत आने वाले पहले रूसी परधानमंत्री कौन है आप्शन A व्लादिमीर पूतीन आप्शन B निकुलाई A बुल्गारियन आप्शन C मिखाईल मिसुचिस्तीन आप्शन D दमित्री मेदवेदेव तो आपको बताना है भारत आने वाले पहले रूसी परधानमंत्री का नाम क्या है तो याद रखेंगे भारत आने वाले पहले रूसी परधानमंतरी थे निकोलाई A. बुलगारियन आपको बताना है भारत के पहले रास्टपती कौन थे तो आप सभी जानते हैं पहले भारतिय रास्टपती कौन थे तो आपका आनसर क्या होगा Dr. Rajendra Prasad भारत के पहले रास्टपती कौन थे Dr. Rajendra Prasad ऑप्सन नमबर B याद रखेंगे अब यहां से क्या बनता है रास्टपती बनने के लिए minimum 35 वर्स के आयू होनी चाहिए याद पुछेगा आर्टिकल 52 में क्या है रास्टपती का पद याद रखेगा आर्टिकल 52 में क्या है ठीक है तो याद रखेंगे कि संग की कारेपाली का सकती किसके पास होती है राष्टपती में होती है यह कहा गया है ठीक है यह कहा गया है आर्टिकल तिरपन में तो आर्टिकल तिरपन के अनुसार क्या हो गया संग की कारेपाली का सकती राष्टपती में नीत होती है लाश्ट्पती के निर्वाचन के लिए निर्वाचक मंडल के अस्थापना की जाती है आतिकल चववन के तहद, थिक है, तो रास्ट्पती का निर्वाचक मंडल अनुछित चववन में उलेखीत है, अगला पुछे रास्ट्पती बनने के लिए क्या क्या qualification होना चाहिए, इस 61 याद रखेगा राश्टपती द्वारा चमादान तो याद रखेगा अनुछेद 72 में कहा गया है राष्टपती द्वारा चमादान दे सकते हैं यह आर्टिकल 72 में कहा गया है याद रखेगा ठीक है तो राष्टपती पर महाभयोग अनुचिद 61 राष्टपती द्वारा चमादान अनुचिद 72 तो 61 में क्या है महाभयोग और 72 में क्या है राष्टपती द्वारा चमादान ठीक है? तो class को फटा फट एक बार आप लोग share कर दीजे. भारत आने वाले पहले British परधानमंत्री कौन है? आंसर करेंगे भारत आने वाले पहले British परधानमंत्री कौन है? तो भारत आने वाले पहले British परधानमंत्री कौन थे? तो याद रखना है भारत का पहला मुस्लिम राष्टपती कौन है? आपको बताना है पहले भारती मुस्लिम राष्टपती यानि पहले मुस्लिम राष्टपती आपको बताना है भारत के पहले मुस्लिम राष्टपती कौन थे? तो आप सभी जानते है भारत के पहले मुस्लिम राष्टपती कौन थे? याद रखेगा कि भारत के पहले मुस्ल कहा जाता है एपी जबदुलकलाम भारत के 11 रास्टपती थे याद रखेगा ठीक है पूस्ता आए कभी कभी अभी चलिए अगला सवाल देखते हैं तो डॉक्टर जाकीर हुसेन भारत के पहले मुस्लिम रास्टपती भारत में आने वाले पहले अमेर्की रास्टपती कौन है आप आप आन्सर करेंगे भारत आने वाले पहले अमेर्की रास्टपती कौन है तो आप आंसर करेंगे भारत आने वाले पहले अमेर्की रास्टपती कौन थे तो याद रखना है भारत आने वाले पहले अमेर्की रास ठीक है तो भारत आने वाले पहले अमेर की रास्टपती कौन थे तो भारत आने वाले पहले अमेर की रास्टपती थे डू डैविड आईसन होवर आप्शन नमबर डी याद रखेगा भारत के पर्थम उपरास्टपती कौन है? आपको बताना भारत के पहले उपरास्टपती कौन थे? उप्सन A, अबुलकलाम आजाद, उप्सन B, स्यामा परसाद मुखरजी, उप्सन C, सरदार बल्लो भाई पटेल, उप्सन D, सरुपली राधा कृष्णन तो आप जानते हैं भारत के पहले उपरास्टपती कौन थे? डॉक्टर सरुपली राधा कृष्णन भारत के पहले उपरास्टपती थे? याद रखेगा ठीक है? और अगर पूछे उपरास्टपती का पद जो है किस अनुछेद में बताए गया है तो आर्टिकल 63 भारत के लि राधा कृष्णन को राष्टपती बनने से पहले ही भारत रत न मिल चुका है तो पूछता है ऐसे कौन से वेक्ति हैं जिनको राष्टपती बनने से पहले ही भारत रत न मिला था? तो डॉक्टर सरुपली राधा कृष्णन जी को याद रखना है ठीक है? तो डॉक्टर सर पदेन सभापती होता है। निखा गया है उप्राष्टपती का पद। अनुछेद 63 में लिखा गया है उप्राष्ट पती का पद लेकिन अनुछेद 64 में कहा गया है कि उप्राष्ट पती राजसभा का पदेन सभापती होता है ठीक है तो अनुछेद 63 में भारत के लिए एक उप्राष्ट पती का प्रावधान अनुछेद 64 में उप्राष्ट पती राजे सभा का पदेन सभापती होता है अगला पूस्ता है उप्राष्टपती का निर्वाचन किस अनुछेद के तहत होता है तो याद रखेगा उप्राष्टपती का निर्वाचन अनुछेद 66 के तहत होता है याद रखेगा मुगल दर्बार में आने वाला पहला अंग्रेज कौन है आंसर करेंगे मुगल दर्बार में आने वाला पहला अंग्रेज कौन है आप्शन A, वासको डिगामा, आप्शन B, Sir Thomas Rowe, आप्शन C, Hawkins आप्शन D, इनमें से कोई नहीं आप जानते हैं मुगल दर्बार आने वाला पहला अंग्रेज कौन था, Hawkins याद रखेगा मुगल दर्बार आने वाला पहला अंग्रेज कौन था, Hawkins Hawkins किसके सासनकाल में आया था, पूछे अगर तो याद रखना है जहांगीर के सासनकाल में आया था जहांगीर के समय ठीक है जहांगीर के सासनकाल या जहांगीर के दरबार में ठीक है याद रखना है Hawkins मुगल दरबार आने वाला पहला अंग्रेज कोन था जहांगीर के दरबार में आये थे याद रखना है विल्यम फिंच भी जहांगीर के दरबार में आये थे और एडवर्ड टेरी भी याद रखना है जहांगीर के दरबार में आये थे तो जहांगीर के दरबार में आये प्रमुख यूरोपीय यात्री कौन-कौन थे तो हॉकिन् तो मुगल दरबार में आने वाले पहले अंग्रेज कौन थे कैप्टन होकिन्स याद रखेंगे option number C इसका सही answer होगा और वास्को डिगामा जी के बार में आप जानते हैं कि वास्को डिगामा 1499 वी में भारत का पर्थम परदानमंत्री कौन है तो आप जानते हैं भारत के पहले परदानमंत्री कौन थे जवाहरलाल नहरू आंसर हो जाएगा option number D भारत के पहले परदानमंत्री पंडित जवाहरलाल नहरू भारत का ब्रह्मन करने वाला पहला चीनी यात्री कौन है आंसर करेंगे भारत का ब्रह्मन करने वाले पहले चीनी यात्री कौन है फाहियान याद रखेंगे और फाहियान से और क्या क्या सवाल बनेगा तो फाहियान किसके दरबार में आये थे तो चंद्रगुप्त दूतिये के दरबार में आये थे याद रखना है फाहियान चंद्रगुप्त सकेंड या विक्रमादित्ति के दरबार में आये थे आप जानते हैं चंद्रगुप्त दूतिये को विक्रमादित्ति भी कहा जाता है चंद्रगुप्त दूतिय या विक्रमादित्य के दरबार में ठीक है तो लिख लिजेगा कि फाहियान किसके सासनकाल में आये थे तो फाहियान चंद्रगुप्त दूतिय या चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के दरबार में आये थे ठीक है और फाहियान एक चीनी यात्री भारत का भर्मन करने वाले पहले चिनी यात्री थे फाहयान याद रखेंगे अगला सवाल पूछ सकता है वेन सांग वेन सांग किसके समय में आये था हर सवर्धन के सासनकाल में आये था वेन सांग याद रखेगा हर्सवर्धन के सासनकाल में वेन सांग भारत आये थे और वेन सांग के यात्रा विर्तान्त का नाम क्या है C.U. की तो पूछेगा C.U. की किसका यात्रा विर्तान्त है तो याद रखेगा वेन सांग का यात्रा विर्तान्त है C.U. की याद रहेगा, पूछेगा, सी यू की किन का यात्रा विर्तांत है, तो याद रखेंगे, वेन सांग के यात्रा विर्तांत का नाम, सी यू की है, वेन सांग हर्चवरधन के सासनकाल में भारत आये थे, ठीक है, तो क्लास को फटा-फट एक बार आप लोग सेर कर दीजेगा, और इत्सिंग के बारे में पूछेगा, तो याद रखना है कि इत्सिंग सातवी सदाबदी के अंत में भारत आये थे, इत्सिंग सातवी सदाबदी के अंत में भारत आये थे, और इन्होंने अपने विवरन में नालंदा विस्विद्याले, विक्रम सिला विस्विद्याले तथा अपने समय के भारत का विवरन किया है ठीक है तो भारत आने वाले पहले चिनियात्री कौन थे फाहियान ओप्सन नमबर बी याद रखेगा ठीक है अलबरुनी किसके साथ भारत आये थे तो याद रखेगा अलबरुनी महमुद गजनवी के साथ भारत आये थे अलबरु जोनी ने किताब उलहिंद या तहकी के हिंद नामक पुस्तक की रचना की है। दिल्ली का काजी या न्याइधीस न्यूक्ति किया था याद रखेगा ठीक है तो क्लास को फटा फटा आप लोग सेयर करें और जो बच्चे लाइक नहीं कियें प्लीज लाइक किजेगा भारत के पर्थम उपरधानमंत्री एवं ग्रिह मंत्री कौन थे आपको वतना भारत के पहले उपरधानमंत्री और ग्रिह मंत्री कौन थे तो आप सभी जानते हैं सरदार वल्लो भाई पटेल भारत के पर्थम उपरधानमंत्री और ग्रिह मंत्री थे और वल्लो भाई पटेल तो भारत के पहले उपरधान मंत्री एवं ग्रिह मंत्री कौन थे? सरदार वल्लभाई, पटेल, आप्शन B बिना ऑक्सिजन के एवरेस्ट की चोटी पर पहुँचने वाले भारतिये कौन है? बिना ऑक्सिजन के एवरेस्ट की चोटी पर पहुँचने वाले भारतिये का नाम है? बिना ऑक्सिजन के एवरेस्ट की चोटी पर पहुँचने वाले भारतिये सिर्पा अंग दोरजी बारत के पहले सिक्चामंतरी कौन थे? तो आप सभी जानते हैं भारत के पहले सिक्षा मंत्री कौन थे मौलाना अबूलकलाम आज़ाद इंगलिस चैनल को पार करने वाले पहले भारतिय व्यक्ति कौन है आपको बताना है उप्सेच्ण प्रकास उप्सेचश सराम, उप्सेच्ण बीई मिहर सैन तो फटाफट आंसर करेंगे इंग्लिस चैनल को पार करने वाले पहले भारतिये कौन है तो आप जानते हैं क्या होगा आंसर मिहीर सेन याद रखेंगे इंग्लिस चैनल को पार करने वाले पहले भारतिये कौन है मिहीर सेन इंगलिस सवाल है आंसर करेंगे भारत में केंद्रिय मंदल से इस्तिफा देने वाले पहले मंत्री कौन है भारत में केंद्रिय मंत्री मंदल से इस्तीफा देने वाले पहले मंत्री कौन है option A सुकुमार सैन, option B जीवी मावलंकर, option C स्यामा परसाद मुखरजी, option D इन में से कोई नहीं तो याद रखेंगे भारत में केंद्रिय मंत्री मंदल से इस्तीफा देने वाले पहले मंत्री कौन थे स्यामा परसाद मुखरजी इंपोर्टेंट सावाल है इसको जरूर याद रखेंगे कि भारत में केंद्रिय मंत्री मंदल से इस्तीफा देने वाले पहले मंत्री कौन थे स पर्थम चीफ आफ एर स्टाफ कौन है? पर्थम चीफ आफ एर स्टाफ कौन है? पहले Chief of Air Staff कौन थे तो Sir Air Marshal Sir Thomas M. Hurst ठीक है ICS में सफल होने वाले पहले भारतिये कौन है आंसर करेंगे ICS में सफल होने वाले पहले भारतिये कौन है Option A वियुमेस, मुखरजी, Option B मीर सैन, Option C रविंदनाथ टेगोर, Option D सत्यंदरनाथ टेगोर तो आप जानते हैं ICS में सफल होने वाले पहले भारतिये कौन थे, शत्यंदरनाथ टेगोर याद रखेगा ICS की परिक्षा में सफल होने वाले पहले भारतिये वेक्ति कौन थे, शत्यंदरनाथ टेगोर, Option D भारत का पहला वायू सेनाधक्ष कौन है? अंसर क्या होगा? ऑप्सन नमबर A भारत के पहले वायू सेनाधक्ष थे एर मारसल S मुखर्जी भारत के पहले वायू सेनाधक्ष ग्यानपीट पुरुसकार से सम्मानित पर्थम वैक्ति कौन है? ऑप्सन A श्री संकर कुरूप ऑप्सन B सत्यंदर नाट्टेगोर ऑप्सन C तो आसान सा सवाल है और काफी वार पूछा गया है आप जानते हैं ग्यानपीट पुरुसकार से सम्मानित पहले वैक्ति हैं जी संकर कुरूप याद रखेगा ग्यानपीट पुरुसकार से सम्मानित पहले वैक्ति कौन है? जी संकर कुरूप अगला सवाल पूछेगा कि ग ग्यानपिट पुरुषकार कब से दिया जा रहा है तो याद रखेंगे ग्यानपिट पुरुषकार के शुरुवात 1965 इस्वी में की गई थी पहला ग्यानपिट पुरुषकार जी संकर कुरूप को दिया गया था मल्यालम भासा के लिए याद रखेंगे ठीक है एक और सवाल हां से लिखेगा आप से पूछेगा हिंदी भासा का पहला ग्यान पिट किनको मिला था हिंदी भासा का पहला ग्यान पिट किनको मिला था हिंदी भासा का पहला ग्यान पिट किनको मिला था तो सुमित्रा नंदन पंत को याद रखेगा हिंदी भासा का पहला ग्यान पिट पु पूछेगा कि हिंदी भासा का पहला ग्यानपीट पुरुषकार किन मिला था सुमित्र नंदन पंत कोss ठीक है इनकी चिदंबरा के लिए इनको मिला था हिंदी भासा का पहला ग्यानपीट पुरुषकार 1965 में पहला ग्यानपीट पुरुषकार जी संकर कुरूप को मल्यालम भासा के लिए उनकी किर्थी का नाम था ओडा कुजाई अगला पुछेगा हिंदी भासा का पहला ग्यानपीट पुरुषकार किन को मिला सुमित्रा नंदन पंत को याद रखेगा इंपोर्टेंट पूसता है और अगर पूछे ज्यानपीट पुरुसकार पाने वाली पहली महिला का नाम तो याद रखेगा स्रीमती आसापुर्णा देवी ज्यानपीट पुरुसकार पाने वाली पहली महिला थी स्रीमती आसापुर्णा देवी को बंगला भासा के लिए ज् ठीक है हिंदी भासा का ग्यानपेट पुरुषकार पाने वाली पहली महिला कौन थी महादेवी भर्मा याद रखेंगे ठीक है और ग्यानपेट पुरुषकार आप जानते हैं कि साहित्य के लिए दिया जाता है ग्यानपेट पुरुषकार साहित्य के लिए भारत का सबसे वड़ा पुरुसकार है ज्यानपेट पुरुसकार ठीक है भारत के पर्थम 9 सेना ध्यक्ष कौन थे आंसर करेंगे भारत के पहले 9 सेना ध्यक्ष कौन थे आप्शन A, Admiral P.Z. आप्शन B, भासकर सोमन आप्शन C, Vice Admiral R.D. कटारी आप्शन D, Stephen Kalil तो भारत के पहले 9 सेना ध्यक्ष कौन थे तो आप सभी को याद रखना है भारत के पहले 9 सेना ध्यक्ष थे Admiral P.Z. ठीक है भारत के पहले 9 सेना ध्यक्ष कौन थे Admiral P.Z. आप्शन A आपका सही आंसर होगा भारत के पहले नौसे नाध्यक्ष एड्मिरल पीजी याद रखेगा भारत रत्न से सम्मानित पर्थम विदेशी नागरिक कौन है आंसर करेंगे भारत रत्न से सम्मानित पहले विदेशी नागरिक कौन है इंपोर्टेंट सवाल है भारत रत्न से सम्मानित पहले विदेशी नागरिक कौन है आपको बताना है तो आप जानते हैं खान अब्दुलगफार खान याद रखेगा कि भारत रत्न से सम्मानित पहले विदेशी यात्री कौन है खान अब्दुलगफार खान अगला सवाल पूछेगा कि खान अब्दुल गफार खान को भारत रतन कब मिला था आपको बताना है खान अब्दुल गफार खान को सीमांत गांधी भी कहा जाता है आप जानते हैं कि खान अब्दुल गफार खान को सीमांत गांधी कहा जाता है ठीक है और इनको 1987 में भारत र तो याद रखेगा कि भारत रत्न से सम्मानित पहले विदेशी नागरिक थे खान अब्दुल गफार खान, खान अब्दुल गफार खान को सिमांद गांदी कहा जाता है, खान अब्दुल गफार खान को 1987 में भारत रत्न मिला था, याद रखेंगे, खुदाई खिदमदगार को भारत रतन कब मिला नेलसन मेंडेला को 1990 में भारत रतन मिला था ठीक है ये भी याद रखना है 1990 में नेलसन मेंडेला को पुछेगा भारत रतन कब मिला तो नेलसन मेंडेला को 1990 में भारत रतन मिला था ठीक है और आपको पता होगा नेलसन मेंडेला को नॉबेल पुरुषका भी मिल चुका है, इंपोर्टेंट है, याद रखेगा पर्थम चीफ आफ आर्मी स्टाफ कौन थे? आंसर करेंगे पर्थम चीफ आफ आर्मी स्टाफ कौन थे? तो आपका सही आंसर क्या होगा? आपसन नमबर C, राजंदर सिंग जड़ेजा याद रखना है पर्थम चीफ आफ आर्मी स्टाफ कौन थे? तो पर्थम चीफ आफ आर्मी स्टाफ थे? राजंदर सिंग जड़ेजा आपसन C, याद रखेंगे भारत रत्न पुरुसकार प्राप्त करने वाले पहले भारतिय व्यक्ति कौन है? आपको बताना है इसका अंसर क्या होगा? बताएं भारत रत्न पुरुसकार प्राप्त करने वाले पहले भारतिय व्यक्ति का नाम क्या है? तो आपका अंसर क्या होगा? आपसन नमबर B, सरवपली राधा कृष्णन याद रखेंगे भारत रत्न पुरुसकार प्राप्त करने वाले पहले भारतिय व्यक्ति कौन है? डॉक्टर सरवपली राधा कृष्णन आपसन नमबर B, डॉक्टर सरवपली राधा कृष्णन को 1954 इसवी में भारत रत्न पुरुसकार मिला था याद रखेंगे दॉक्टर चंद्र सेखर वेंकार ट्रमन को भी भारतरत्न पुरुसकार मिला था 1954 में तीन लोगों को भारतरत्न मिला था और भारतरत्न पुरुसकार प्राप्त करने वाले पहले वेक्ति कौन थे दॉक्टर सरौपली राधा कृष्ण याद रखेगा आपको पता होगा 28 फरवरी को राष्टे विज्ञान दिवस मनाये जाता है डॉक्टर चंद्रसेखर वेंकर टरमन जूडे हैं किससे 28 फरवरी से तो आपसे पूछेगा 28 फरवरी क्या मनाये जाता है 28 फरवरी को राष्टे विज्ञान दिवस मनाये जाता है और आपको पता ह प्रथम भारत के पहले कमांडर इनचीफ कौन थे? तो सोतंतर भारत के पहले कमांडर इनचीफ कौन थे? तो आपका आंसर क्या होगा? ओप्शन नमबर D गोल्डेन ग्लोब अवर्ड जितने वाले पहले भारतिय कौन है आंसर करेंगे golden globe award जितने वाले पहले भारतिय वेक्थी कौन है तो आप सभी जानते हैं AR रह्मान लोग सभा के पहले अधक्ष कौन थे आंसर करेंगे लोग सभा के पहले अधक्ष कौन थे लोगसभा के पहले अध्यक्ष कौन थे तो आप जानते हैं कि लोगसभा के पहले अध्यक्ष कौन थे जीवी मावलंकर गनेश वासुदेव मावलंकर लोगसभा के पहले अध्यक्ष थे और लोगसभा के पहले उपाध्यक्ष कौन थे तो लोग सभा के पहले उपाध्यक्ष थे M. अनंत सैनम आयंगर तो जैसा सवाल पूछे वैसा आंसर करना है अगर आपसे पूछेगा लोग सभा के पहले उपाध्यक्ष कौन थे तो याद रखेगा लोग सभा के पहले उपाध्यक्ष थे अनंत सैनम आयंगर और अगर क्या क्या सवाल important बनता है अगर आपसे पूछेगा पर्थम मुख्य नयाधीस कौन थे आपको पता है पर्थम मुख्य नयाधीस कौन थे तो आप याद रखेगा हीरा लाल जे कानिया पहले मुख्य नयाधीस कौन थे तो हीरा लाल जे कानिया याद रखेगा पहले मुख्य न इंडिया नेशनल ये सवाल लिख लिएगा इंडिया नेशनल कॉंग्रेस के सम्मेलन में भारत की शोतंतरता का प्रस्ताव पेस करने वाले पर्थां व्यक्ति कौन थे? ठीक है, most important सवाल है, इंडिया नेशनल कॉंग्रेस के सम्मेलन में भारत की सोतंतरता का प्रस्ताव पेस करने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? याद रखना है हसरत मोहानी, क्या नाम है इनका? हसरत मोहानी important है, पूस्ता एक्जाम में हसरत मोहानी याद रखेगा, पूछेगा क इंडिया नेशनल कॉंग्रेस के सम्मेलन में भारत की सोतंतरता का प्रस्ताव पेस करने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? हसरत मोहानी याद रखेगे, निती आयुक के पहले अधक्ष कौन थे? प्रदानमंत्री अधक्ष होता है, तो निती आयुक के पहले अधक्ष कौन थे तो नितियायू के पहले उपादेक्स थे अरविंद पंगडिया याद रखेंगे नॉबल पुरुसकार प्राप्त करने वाले पहले भारतिये तो रविंद नाटेगोर जी को 1913 में नॉबल मिला था आप जानते हैं तो याद रखना है कि रविंद नाटेगोर नॉबल पुरुसकार प्राप्त करने वाले पहले भारतिये तो याद रखेगा इस्टालिन पुरुसकार प्राप्त करने वाले पहले भारतिये कौन है सैफुदीन किचलू तो इंपॉर्टेंट सवाल है पूछेगा इस्टालिन पुरुसकार प्राप्त करने वाले पहले भारतिये वेक्ति कौन है सैफुदीन किचलू आपका अंसर होगा ठीक है तो क्लास को फटा-फट एक बार आप लोग लाइक और शेर कर दीजे अगला सवाल भारत के पर्थम चुनाव आयुक तो कौन थे? भारत के पहले चुनाव आयुक तो कौन थे आपको बताना है ठीक है भारत के पहले चुनाव आयुक तो कौन थे आप बताएंगे और भारत के पहले चुनाव आयुक्त कौन थे तो याद रखेगा भारत के पहले चुनाव आयुक्त थे सुकुमार सेन भारत के पहले निर्वाचन आयुक्त या चुनाव आयुक्त कौन थे सुकुमार सेन option number C याद रखेंगे मैक्से से अवर्ड पाने वाले पहले भारतिय व्यक्ति कौन है आंसर करेंगे मैक्से से अवर्ड पाने वाले पहले भारतिय व्यक्ति कौन है आप्शन A आचारे विनोवा भावे आप्शन B पाल गुम्मी साइनात आप्शन C रविश कुमार आप्शन D MS Swaminathan, तो आसान सा सवाल है, अंसर करेंगे, रमन मैक्से से अवर्ड पाने वाले पहले भारतिय व्यक्ति कौन है, तो आप जानते हैं, विनोवा भावे, याद रखेगा, रमन मैक्से से पुरुसकार पाने वाले पहले भारतिय व्यक्ति कौन है, तो रमन मैक्से से पुरुसक याद रखना है इसको एसिया का नोबल पुरुसकार कहा जाता है ठीक है रेमन मैक्से से पुरुसकार को एसिया का नोबल पुरुसकार कहा जाता है याद रखेंगे और रेमन मैक्से से पुरुसकार फिलिपिन्स के तीसरे रास्टपती को याद करते हुए दिया जाता है ठीक संचार सामुदाइक नित्रत्व एवं अंतरास्टिय सद्भाव के लिए दिया जाता है और रेमन मैक्से से पुरुषकार प्राप्त करने वाले पहले भारतिय वेक्ति आचारे विनोवा भावे याद रखेंगे तो आंसर ओप्सन नंबर ए सही होगा तो इतना ही सवाल था आप सभी से हंबल रिक्वेस्ट करेंगे कि आज का क्लास अच्छा लगा हो तो प्लीज क्लास को सपोर्ट कीजेगा क्लास को लाइक और शेर अवस्य कीजेगा तो मिलते हैं आप से अगले क्लास में आप सभी का तह दिल से धन्यवाद करेंगे जै हिंद जै भारत जै बिये से धन्यवाद